एलो माई डियर इस्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब लोग आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे जैसा कि हमने लास्ट लेक्ट में अलकॉल फिनॉल इथर को खतम कर लिया था जैसा कि आज आप लोगों का एक्जाम था तो आप सब का अच्छा गया होगा तो अभी ह बैपर पूरा प्रस्ट करने का कि वह एक ही आई में बच्छो कि आप पेपर को एप्रोच करने का तरीका समझे अगर आपको पेपर को एप्रोच करने का तरीका अगया तो I hope कि आप मैसीमम कॉश्चण अटेंब करना सीख जाओगे तो फर्स्ट अफ वो आपको जो पहला पर क्या बोलेगा ध्यान से समझेंगे यहां पर आपका question number 46 यह बोल रहा है कि what is the function what is the function of what is the function of 46 what is the function of डाई इथाईल इथर डाई इथाईल इथर इन ग्रिगनाड ग्रिगनाड रिएजेंट प्रिपरेशन देखो अच्छो यह तो मैंने आयो कि आप लोगों को बहुत अच्छी से बताया था ग्रिगनाड रिएजेंट फ़र्ष्ट टू ऐसंद ौबिक्रिगनाड िवक्वेयर को शॉम रित रिगनाड धर्ष्ट को नफंड प्रिगनाड दार रेन में दो थैखों के लिएखेंट वर्ष्ट ऌपार्ष्ट रिएखा लिएं पश्काश्श्वें पीजगनाड प्राउन प्र्ष्ट रिएंग्णा मेंन शुंट कोर्डिनेशन जेन पड़ा झाल-गैज कि अाउन-पट्रीं इस कुष्चन को कैसे समझेंगे ऐहां से नहीं करता त०्धलिस्टाइप पूरे तो आपका इंटरमीडियेट में काम आएगा इंटरमीडियेट आपका के थ्रू बनेगा लेकिन आपके रिएक्टेटिट और प्रड़क्ट साइड के टिलिष्ट का कोई भी आपका एटम प्रसेंस नहीं होगा तो यह आपका इंटरमीडियेट में आपको समझ में आ जाएगा इसोल्वेंट की तरह एक्ट करेगा उसको आपको यहां पर और अपरोटिक मीडिया प्रॉआइट करेगा और साथ में लोन पेर्लों क्या करेगा कोडिनेट बॉन्ट बनाएगpowered और जो बीच में जो ट्रांजेशन सेट बनेगा उसको करने का काम करेगा बाइं डोनेशन ओफ लॉन पेयर बाइं डोनेशन ओफ लॉन पेयर तो आपका अंसर क्या होगा इसमें इसमें आपका सही स्टेटमेंट कौन सा बच्चो यहां पर सही स्टेटमेंट आपका केवल और केवल सेकेंड और थर्ड है आई होप सो कि आपको समझ में आ गया होगा सेकेंड और थर्ड है इसका अंसर होगा option number b now option number now आपका question number 47 which of the which of the following which of the following statement are correct अब ध्यान से समझेंगे कि कौन सा इस्टेटमेंट आपका करेक्ट होगा ठीक है तो यहां पर स्टेटमेंट दियावाई स्टेटमेंट को हम यहीं कर लेंगे ग्रिस्रॉल और रियक्शन विद ऑग्जैलिक कराता हूं आपका ऐसा है कहां पर बचो 110 डिग्री सेल्सियस टेम्प्रेचर पर देखो 110 डिग्री सेल्सियस टेम्प्रेचर पर अगर मैं रियक्शन कर आऊंगा तो आपका क्या बना देगा है कि इस तरीके से यहां पर आपका एंटेच हो जाएगा 110 डिग्री सेश्छ सेल्सियस पर यहां आठेच हो जाएगा और यहां कर यहां तो यहां पर आपका क्या बन जाएगा अब ध्यान से देखेंगे तो कार्बोग्जिलिक एसीड है और बीटा किटो है ठीक है बीटा किटो एसीड है तो यहां आपका CO2 रिमूवल होगा और CO2 रिमूवल होगा तो यहां से CH2OH देन आफ्टर अगर मैं इसका हाइड्रोलाइस काणगा यह क्या है आपका Easter compound का बने हाइड्रोलाइस बताया था Su इस्टरिफिकेशन इस्टर के हाइडुलाइस से एलकोहल बनता है जैसे ही मैं इसका हाइडुलाइस कराऊंगा तो आपका क्या बन जाएगा देखो यहां पर CH2OH यहां पर CH2OH यहां पर CH2OH और साथ में आपका HCOOH इस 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 वाट फार्मीक एसीड इस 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 वाट रीस राउल ठीक है यहां पर शॉल इस इस रही तो यहां पर सेकिन इस्टेटमेंट क्या होगा भच्छो घ्रीष्ट रॉल ठीक है के ग्रिस्रोल की रियक्शन है CH2 CH CH2 OH ये भी आपका OH ये भी आपका OH ग्रिस्रोल आपका रियेट कर रहा है ऑक्जलिक एसिड के साथ मतलब C OOH और यहां पर C OOH इसके साथ रियेट करेगा तो क्या बनाएगा CH2 OCO यहां पर आपका इस तरीके से और यहां पर भी आपका C O OCH यहां पर CH2 OH बना देगा ठीक है आई होप सो कि आपको समझ में आ गया होगा ठीक है अब यहां पर जब मैं इसको हीट करूँगा ज्यादा टेम्परेचर पर तो यहां पर दो मोल C O2 बाहर निकलेगा और यहां से वी थे वीयुके बहर निकलेगवा तो यहां पर आपको डबल बोन क्रेट हो जायेगा और यहांutर .... यह तो क्या बोलेंगे आलआई अलकोहॉल तो यह पुशरन तレंड में आ था बोला अलाईल कोर्टेर्ट्ष। और आप इस्टेटमेंट थर डापका क्या है बच्चो ग्रिस्रॉल की रियक्शन अगर मैं डायलूट HNO3 के साथ कराता हुँ तो यहां पर ऑकसिडेशन कराने पर जहां पर क्या होगा बच्चो तो यहां पर बन डिग्री प्रैमरी को आपको ऐक्षिडाइस कर देगा ठीक है CH-OH यहां पर CH2-OH और अगर मैं इसकी बात करूंगा तो और आक्षिडाइस करेगा तो यह आपका टॉनिक acid में covert होगा इसको भी अक्षिडाइस कुरेंगा है यहां पर साथ-सात आपका एसा product भी बनाएगा तो यह तो आपका हो जाएगा भूंचु क्या टार्टोनिक टार्टोनिक il us here इसको बोलते टाम trousers vat ना डीक पने यहां पर अगर यह वाइक्ष होगा तो यह Pan आपको समझ में आगया हुआ किस तरीके से तो आपका थर्ड़ इस्टेट्मेंट भी करेक्टर बच्छो और आपका क्या बोला है घृसरोल और आपका इस अगर आपका का रियक्शन करेगा तो कि यह तो आपको पर ध्यान से समझने तो नेक्स कोश्चन आपको पॉल रहा है घृटी इएट अपको बोला यहाँ पर अगर आपका कोई structural isomer होता है क्या हिए पोता है कि इस रचल मोलिकुलर मास स्यött होता है कि और उसह ज्चा correct होता है एक वह सिमीलर हो जाता है ठीक है ये बात ध्यान रखना अंडर अंडर इंडर प्रेशर और टैमपरेशर आपका क्या होना चाहिए बाती सब प्रॉपर्टी आई सो मर्की डिफर होती है बच्चो इन सब से तो आयोब कि आपको समझ में आया होगा तो इसका और इसका आंसर को सीथा आप लोगों ने कर लिया होगा नाउ नेक्स कोश्चन 49 49 तो आप हम देखते हैं 49 कोश्चन आपका क्या है लीश्ट वान और या आपका लीश्ट टू भी कि यह है तो आप देखो यहां पर पी आपका क्या है राइमर टिमान रियक्शन कि आपका क्या है बच्चो कोल बेस है रियक्शन और आपका क्या है बच्चो विलियम संथ विलिःमोशन संथेस रियक्ष वैक्षिए प्रसुन और ऑप्रिएशन ऑक नो ठीक है एक सीडेशन ओफ फिनॉल अब यहां पर लीस्ट तू में आपको प्रोडक्ट बता रखें फर्स्ट आपका क्या है् रखो बेंजो वेंजो क्योन नोग यूट नूट पकर वच्चो सेली है कि अगते हाइड थर्थ आपका क्या है बच्चो सेलिस ailes acid और आपका क्या है बच्चो इथर में आपका इसते साथ बनेगा यह तो आप लोग जानते होंगे ठीक है और कॉल में रियक्शन में आपको सेली-सेलिक एसिड बनता है राइमन टिमान में आपका सेली-सेल्डिहाइड और फिनोल में आपका बेंजोक्यूनॉल देखो जहां पर मैं एक एक करके आपको रियक्शन बता देता हूं कि यहां पर सबसे पहले इस टाइब की तो पर यहां पर यहां पर आपके पर आया हुगा काफ़ी की श्कुल ईयक्शन है-ठीक elites यह तो था ऑशिडाशन ओफिनोल और आपका राइमन टिमान आपका क्या है बच्चो है पहल रायमर टिमान रीक्शन रायमर टिमान पया है भच्छ क किया है ब과 थिहान से इक्षण endeavor यहां पर आपका का यहां पर आप fellow how और क्यों क्या है तोब्य प्ट आथा कि होता हो मेव दिए क्या हउता है ब्ट-cen पहौलबे रिएक्शन भी आपका fynol के लिए ओता है cc if i aspect मैंने अगर मैंने फुर्पेसिक साहफ हीट और साथ हाइड्रलाइसिश कराया तो यहां पर आपका क्या बन जाता है भच्छो सेली सैलिक एडा एक। Pr sich और आपका सेलिक होता है और यह आपका सेलिक ए ऑगड्रा अगा इस stabilize फौर्थ और आपको ऐखरेशिन फिनोल का बैजो की योन जिए बच्चो नेक्स्ट नेक्स्त कॉशन से बच्चोम इसका मेकनिज्ड में आपको बता रखा है मेकनिज्ड में है अगर आपको समझ भी नहीं अब है एक बार मेकनिज्म में देखो और कोशिश करो कि आप लोग सारे कोशन मेकेनिजम से ही सॉल करें ठीक है नेक्स कोशन बच्चो कोशन नमर फिफ्टी देखते बच्चो यहां पर वीच आफ दा वीच आफ दा फॉलोईंग वीच आफ दा फॉलोईंग नॉट तू इन दे केस ओफ इन दे केस ओफ रिएक्शन वीद हीटेड कोपर एड थ्री हंड्रेड डिग्री सेल्सियस देखो ए आपका क्या होता है बच्चो फिनोल की रिएक्शन क्या होगा बच्चो बेंजाई फ्राइमरी इन देन क्या रिएक्शन इससे क्या बनेगा इल्डिहाइडा ते सी क्या होगा से तू-डि एक्टो यहच्टि-ण मैं बनेंगा गए यहां पर कुन छैट्रा में अलकॉह डो इन accord को उर्यो आतर आतरा ऐसे मनेंगे व्हेरा फिरा दो मौन्स पेटमेंट जिलpflicht कर दो तो यहां पर नोल का फिनॉल का उक्स पूसिबल यह नहीं तो е जो क्यों यह नहीं बनाए गए प्रैमरी अलकॉल मतलब CH3, CH2, OH एज एक्जाम्पल मैंने ले लिया अब कोपर के प्रेजन्स में यह आपका क्या बना लेगा बच्चो एल्डीहाइड सेकेंडरी अलकॉल secondary alcohol के बारे में बच्चो मैंने आपको बताया था यह आपका copper के presence में क्या बना लेगा बच्चो यह आपका copper के presence में आपका ketone का formation करता है और tertiary alcohol बच्चो आपको क्या करेगा यहाँ पर CH3 CH3 यहाँ पर OH बच्चो बनाता है बच्चो ध्यान रहे हम किसे बोलते बच्चो आपको यहां तक पूरा अच्छे से समझ में आया होगा अब हम चलते बच्चो नेक्स्ट कोशन पर कोशन नमर 51 बहुत यह अच्छा कोशन है इसमें मोल कॉंसेट को मिला के दिया हुआ है तो देख लेते बच्चो कोशन नमर 51 क्या बोला है what amount of bromine will be required 2 gram of phenol मतलब आपका यहाँ पर phenol कितना दिया हुआ है 2 gram यहाँ पर phenol आपका 2 gram दिया हुआ है और यहाँ पर आपको क्या बोला है टाइ ब्रोमो फिनोल यहाँ पर आपका यहाँ पर आपका BR2 के साथ reaction करेंगे हुआ है तब ही आपका ट्राइब रोमो फिनोल बनेगा यह बी यार यह बी यार और यह बी यार और यह बनाना है और इसके लिए required amount of क्या पुछा है इस टू ग्रैम के लिए यह कितना required amount में होगा ठीक है तो ध्यास से समझना बच्चो फिनोल का अगर आप लोग मॉलेकुलर मास्स निकालोगे तो क्या आएगा देखो तो यहाँ पर शीच एक मैनस कर जाता है इस एक मैनस कर देखाए यहाँ पर शीच प्लस शीच कितना हो जाएगा नांटिफोर ग्रैम तो हम क्या पो सकते हैं नांटिफोर ग्रैम को कितने बी आर्टु की requirement पड़ेंट पड़ेंट पड़ेंगी बच्चो यहाँ पर एक बी बिशमार का कितना होगा सारी इसे लिए एक साथ लिए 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 रिक्वायर्मेंट होगा बैट्चो जहां पर आजये गार मैं 2 के लिए पूछूंगा तो इतने भी और 2 और तो यहां पर यहां पर आएगा यहां पर देख सकते बच्छों यहां पर यहां पर 10.19 इस तरीक है से समझों इसको थोड़ा बढ़ा दो इसको थोड़ा बढ़ा दो ठीक है यह 500 हो रही है यहां पर यहां पर प्रॉक्सिमेट फाइफ आता फाइफ मुल्टिप्लाइब टू कितना हो जाता टेन हो जाता तो इस तरीके से हमें इस कॉश्चन को डील करेंगे बच्छों ना अब हम चलते हैं नेक्स कॉश्चन हमारा क्या है बच्छों यहां पर वीच ओफ टेस्ट कि आयोडोफोंग टेस्ट मतलब आपका ऐयोडोफोंग क्या होगा है है यौई कि अधिक आपका किसी यह वाला फ्रेधिनित आपका प्रेजेंट हो ठीक है अब हम देख लिए एक करके इस्ट्रक्चर एक के लिए क्या बच्चों एसीटोफिन्न ऐसीटो फिनॉन अगर आपका Acetofenone होगा तो यहां पर क्या होगा बच्चों इस तरीके से structure होगा ठीक है अगर मैं बीचे लिए बात करूँगा तो यहां पर क्या होगा मिथाइल एसीटेट तो यहां पर क्या होगा CH3 COO CH3 ठीक है मिथाइल एसीटेट ठीक है यहां पर ऐसा फ्रेग्नेंट तो है लेकिन आपका इस्टर कभी नहीं देगा ठीक है यहां पर भी हो गया वी के बाद आपका सी यहां पर अब एसीटेमाइड आप जब एसी टेमाइड क्या होगा बच्चों CH3 CO NH2 एक यह जाएगा आपका एसीटेमाइड ने आपका ऑल अप धीज ठीक है ध्यान से समन्ना अब यहां पर आनसर क्या वागे बच्चों यहां किवल किटोन और एल्डियाइड का टेस्ट होगा और क कि आपको समझ में आ गया होगा ठीक है बच्चो काफी इजी कोशन था अगर आप लोग एक दो बार दिहान से देखो तो आपको समझ में आ जाएगा आप देखते कोशन नमर 53 यहां पर कोशन नमर 53 बोला एंट्रा मॉलेकुलर री अरेजमेंट ऑफ फिनाइल एसिटेट में बना लेता हो बच्चों यह मैंने फिनाइल एसिटेट बना लिया अब इसकी रियक्शन किसके साथ करानी है बच्चों यहां पर प्रेसेंस ऑफ एल सी अल थी अब मैंने एल सी सी तरी के प्रेंसि में आपको कोंसा ने बता था प्राइस प्राइजमेंट र अरेंजमेंट र एक्शन और आपको क्या बनता था बच्चों यहां पर आपका Bear in Përßen आ इस और यहां पर लिश्ट वन और यहां पर लिश्ट टू ठीक है बच्चो लिश्ट वन में आपका क्या है बच्चो मेथे नॉल रीजेंट ठीक है और यहां पर यहां पर फिनॉल यहां पर आपका फिनॉल में इस्ट्रक्चर बनाता बच्चो यहां पर आपका फिनॉल और साइक्लो एक्जेनॉल यहां पर आपका सोडियम मेटल ठीक है अब यहां पर N-butyl N-butyl alcohol और टडशरी ब्यूटाइल alcohol आपका कौन सा आयोडो फॉम और आपका साथ में कौन सा है इथेनॉल और यहां पर एथर और यहां पर दिया हुआ है फेरिक लॉराइड अब ध्यान से समझेंगे एक एक करके ध्यान से समझेंगे बच्चो तो सबसे पहले मैं यहां पर इसको डिसकस करता हूँ बच्चो तो इसको कैसे करेंगे बच्चो ध्यान से समझेंगे बच्चो इस को तो यहां पर मेरे पास क्या है एलकोहल है इसकी रियक्शन एने के साथ करवा सकते हैं हाइडोजन के इसका रिमोवल होगा ठीक है और अगर मैं इसकी रियक्शन कराऊंगा यहां पर तो यहां पर क्या पुर्ण यह अपका अचैस्ट नहीं देलगेंगा तो यह क्या होगा ऊच्च प्रू तो यह अगर इसका और एसमें इसका करेंगे तो यह आपका तो इसमें कनवर्ट हो जाएगा अब दोनों में से केवल यही वाला आपका आयोडो फॉर्म टेस्ट देड़ागा तो इसके लिए कि क्या हो जाएगा बच्चो यह आपका आयोडो फॉर्म टेस्ट अब ध्यान से समझना इसको हम कार्बॉलिक एसिड भी बोलते हैं फिनॉल क प्रेड ब्लांग प्रिसिपिटेट देगा बच्चो आई होप सो कि आपको समझ में आ गया होगा इस तरीके से आपके कुछ नहीं कोशन भी होंगे बच्चो तो उसको आप लोग एक बार ध्यान से देखोंगे तो आपको समझ में आ जाएगा नाव आप हम चलते बच्चो नेक्स कोशन की और 55 कोशन नमर 55 काफी इज़ी कोशन है देखते बच्चों यहाँ पर वें टू-टू-डाइ-मिथाईल टू-ब्यूटेनल CH3, CH2, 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 OH 2,2-डाइ-मिथाईल CH3, CH3, 2,3 यह बच्चों यह आपका 2,3-डाइ-मिथाईल और 2-ब्यूटेनल मतलब यह आपका हो गया 2,3-डाइ-मिथाईल 2-ब्यूटेनल हाँ बिल्कुल करेक्ट है यह आपका कंपाउंड है आप क्या बोला इसमें कि इसका acid catalyzed dehydration कराएंगे तो इसका मैं अगर dehydration कराऊंगा तो क्या बनेगा इसका अगर यहां से dehydration कराएं बच्चो तो यहां पर क्या हो जाएगा CH3 CH CH3 यहां पर CH3 यहां पर CH3 यहां पर OH2 प्लस अब यह एज लिविंग ग्रूप आपका बाहर निकलेगा अब यहां पर यह एज लिविंग ग्रूप आपका बाहर निकलेगा तो यहां पर आपका CH3 यहां पर आपके दो प्रोड़क्ट बनने की पॉसिमिलिटी है यहां पर क्या होगा यहां पर डिया इड्रेशन कराएंगे तो यहां से यह हैड्रोजन मैं यह पर एलिविंट होगा तो यहां पर CH3 C double bond यहां पर ह यहां पर हनी है ठीज सूप controller और अगर मैं इसकी बात करूंगा तो यहां यहां पर आपका और आपका CH3 यहां पर आो पर यहां पर afin Ch3 ठीक है यह बैशावल सकवानम कंप्रोडर्चतार की हम इस के से हुआए को भी करेंगे अब देखतें बच्ण यहां से-प्र प्रोडर्ष आंट के पार ईसका नाम होगा थो प 카ада तो थ्री डाइ मिथाइल चाहिए बच्चो वान ब्यूटीन यह इसका प्रोड़क्ट हो जाएगा इसका नाम आपको दिया हुआ है तो आई होप कि आपको समझ माझेगा टू ब्यूटीन होता तो वह मेजर प्रोड़क्ट होता है 20 में मेजर प्रोड़क्ट है ठीक है कि में आपको पढ़ प्रोड़क्ट होगा इस्प्रोपाइल के साहुआ कि मीन क्या यहां पर इस तरह के से होगा क्यों का क्यों यहांute परcrireह病ल है क्यों मतलब HCL के साथ या फिर इसको ट्रीट करेंगे तो यहां पर आपका क्या बन जाएगा बच्चो यहां पर आपका साथ में फिनोल और यह आपका एसीटोन बन जाएगा यह आपका सीधी रियक्शन आईए बच्चो तो आई होब कि आप लोगों ने कर लिया होगा तो इसका आ नुमर 57 क्या है बच्चो हमारा कोशन नुमर 57 दा ओडर दा ओडर ओडर ओफ रियक्टिविटी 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 आफ एल्कोहॉल तुवाड सोडियम मेटल सोडियम मेटल इस पर पार तीनी दिए बच्चो तो में बात करता है का एक में बात करता हूँ सेंटर्इक तर्ट करते हुझत्विटा यहां पर और यहां पर मेरा टर्टशरी एलकॉल में बना लेता हूं ठीक है यह हमारा टर्टशरी एलकॉल आप देखते बच्चो ड्शीचरीज के पारीट करेगा इसका ड्रीकर आपक्ष ज्यादा होगा तड्र किसका मिक्सिमम है ठीक है क्यों सब्सक्राइब और इस्टेबिलीटी ऑफ कॉंजुगेट बैस इस्टेबिलीटी ऑफ कॉंजुगेट बैस डिरेक्ट्ली पॉपर्पोर्ट्रों टुब टू इलेक्ट्रों डॉनेटिंग ग्रूप आपको समझ में आ रहा होगा आप हम चलते हैं बच्छों नेक कि एक उस्टेबिल क्राफ्ट क्राफ्ट रिκεक्शन ठीक है लुन जो डॉन ऑपका है कि यहां पर आपका अस्यालन न भने कंसा डिरेक्षे अयां वेहां से आपका इन दौनों से देखो यह और यह आपकारेट करेगा तो यहां पर आपका असडीनिय मायल तो यहां पर आपका इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट करेगा तो यहां पर आपको समझ में आगया होगा किस तरीके से आपको प्रोड़क्त बनाने तो यहां पर आपको क्या बनाएगा प्रॉड़क्ट बच्चो इसको क्या सकतें तो समझ में आ रहा होगा आप हम चलते बच्चों नमर 59 कि बच्चों काफी इंपोटेंट है और यह हम लडियाइड और कि टोन के पढ़ेंगे तो आप लोगों को डिटर्डने की कोई जरूप पढ़ेंगे मैं आपको इसका एक समरी बताता हूँ आपको समझ में आ जाएगा ठीके बच्चों देख लेते हैं यह आपका इस तरीके से और इसमें हाइड्रोक्सील आमाइन के साथ रियक्षन कराना मतलब इसके साथ इस रियक्षन में सिंपली हम इस तरीके से समझते हैं यह रियक्षन आपका एल्डियाफिर किटोन कंपाउंड देता है और क्या बनाता है ओग्जाइन देखो अगर मैं बोलना चाहूं कि यहां पर सारे अल अगर मैं इसका कीटो फॉम बनाना चाहूं अगर मैं इसका कीटो फॉम बनाना चाहूं तो कीटो फॉम आपका ज्यादा इस्टेवल नहीं होता है इसका कौन सा फॉम आपका ज्यादा इस्टेवल होता है बच्चों इसका इनॉल फॉम आपका ज्यादा इस्टेवल होता है तो इसका आंसर क्या जाएगा इस तरीके से इसको करेंगे ठीके बच्चों और यह कुश्चन में आपका डिस्कस करने वाला हो एल्डी हाइड और वह किटोन में बच्चों ठीके नाव अब हम चलते बच्चों नेक्स्ट कॉश्चन पर कॉश्चन नमर सिक्स्टी क्या बोल रहा आपको डिहाइड्रेशन ओफ एल्कॉल यहां पर सी एच्ट्री सी एच्ट्व ओएच गिफ्स एच्ट्व एसो फॉर के प्रेजन्स में आपक अपको समझ मारा होगा सल्फ्यूरीक एसीड आपका किसकी तरह करेगा देखो बच्चों एल्मिनेशन रियक्षन है अब यहां पर अगर अगर आपका बेस की तरह भी एक्ट करेगा पहला पोइंट खतम दूसरा यह आपका एसीड होता ही है यह आपका एसीड की तरह प्रोटोनेशन कराएगा यह आपका एल्मिनेशन कराएगा यह आपका एलिमिनेशन कराएगा और यह आपका प्रोटोनेशन कराएगा तो यहां पर एसीड की तरह भी वर्क करेगा नाव यह आपका कैटलिस्ट की तरह भी वर्क करेगा तो यह आपका कैटलिस्ट की तरह भ पार्टीसिपेशन इन इंटर्मेडियेट इन इंटर्मेडियेट यह आपको समझ में आ रहा होगा नाओ अब हम चलते हैं यहां पर नेक्स्ट रेक्शन नेक्स्ट को क्वेश्चन नमर सिक्स्टी वन क्या बोला है कि क्य टू सीयार टू सेवन अच प्लस आपका गृरीन कलर कव देगा बच्चो यह खुद में क्या रेडियू ौजए मतलब सामने वालों को क्या करते बच्चो ऑक्सिडाइज करें तो देखो फिनोल का ऑक्सिडाइशन आपका पॉसिबल नहीं है यहां पर भी यहां पर भी आपका फिनोल है यहां पर भी आपका फिनोल है लेकिन यह आपका किस में हो गया हो जाएगा बच्छो यहां पर यह आपका इसमें और यहां पर कार्वुजलिक एसीड ठीके लेकिन यह भी आपका पॉसिबल नहीं है बच्छो यहां पर भी ठीके फिनोल का नही हैं नहीं होगा यहां पर भी आपक 아니라 क्या होगा ठीक होगा कि यह यहां से ही आपका किसमे कर जाएगा बच्चो ग्रीन कलर कि यह इसको रिद्यूस यह इसको ऑक्सिडाइस कर सकता है यहां पर ऑक्सिडाइशन फिनोमेन आपका चलने वाला है आपको समझ भाया होगा नाओ नेक्स कॉश्चन आपका कॉन सा है बच्चो टुवाड मॉस्ट कॉश्चन नमर 62 यहां पर ए औप्षिन क्या है बच्चो आपस्याइट कि certainty वर्ट ओपन धर मतलब हीमको ऑ खीमको अ कंया ब्रुप सिट्ट यहां पर आपका पेंयल मतलब सी सिक्स x 6 यहां पर आपका OH B option क्या है 1 phenyl, 2 propanol मतलब यह आपका CH2, CH OH, CH3 C option क्या है 3 phenyl 3 phenyl, 1 propanol मतलब CH2 OH इसको ऐसे भी लिख सकते है C6, H6 CH2, CH2 CH2, OH और इसमें ऐसे कोई नहीं देखो, यहां पर आपको HBR के साथ, जिसे ही मैं इसका reaction HBR के साथ कराऊंगा इसका भी HBR के साथ कराऊंगा और इसका भी HBR के साथ कराऊंगा तो सबसे के लिए आपका protonation होगा ठीक है, OH2 प्लस बनेगा यहां पर भी आपका OH2 प्लस बनेगा यहां पर positive charge यहां पर positive charge और यहां पर भी आपका positive charge आपको positive charge आपको कहां ज्यादा है इस्टेबले बच्चों तो answer क्या हो जाएगा बच्चो 62 का a answer आई हो अपसो कि आपको समझ में आ रहा होगा now next question 63 बच्चों तो यहां पर CH3 OCH3 यहां पर CH3 OCH दिया हुआ है first second और यहां पर C2H5 OCH third अब जैसा कि मैंने आपको बतायता है यहां पर पूछा है आपको solubility क्या होता बच्चों अब ध्यान से समझेंगे बच्चों मैंने आपको बताया था यहां पर बड़ेगा तो यहां पर यहां पर बड़ाए मतलब बड़ा आप चोटाल क्रूब तो छोटा यहां पर हाइट्रोफॉबिक पार्ट हाइड्रोफॉबिक पार्ट इन एल्कोहौल के लिए जहां पर सेकर्ड ज्यादा सोलिबल होगा उसके बाद थाड़ और ध्यान से समन्ना के एल्कोहल है टेंडेंशी इसलिए हो infinie तो यहां पर यहां पर क्या जाएगा यहां पर दोनों आपके क्या बना लेंगे यहां तक समझ में आ गया होगा किस तरीके से को और फोग्रेस करना है जिए बच्छो नेक्स कॉश्चन की और चलते हैं जब अब हम हमारा नेक्स कोश्चन क्या बच्छों देख लेते हैं इसमें आपको रिएक्टिविटी ओडर बताना है आप तो यह कुशन काफी इजी था बच्चो यह कुशन आप लोगों को आ जाना चाहिए था अगर मैं इसमें रिएक्टिविटी ओडर की बात करूँ एलकायल ग्रुप के लिए ऐखिकर चाहिए एलकॉछ और की बात करऊँ तो ट्रीएक्टिविटी ओडर क्या होगा इस तरहिकरी से मेकनिजम होगी तो आपका थ्री डिग्री अल्कॉ बध्र एक्टिव होगा ऊसके बाद बन डिगैंड़ी ऐसाना आपको प्ड़ा दिया था ईंबार सब्सक्रों कर दिय बहुत ही आसाने वीच अफ़ फॉलोईंग है इस प्राइमरी अलकोहॉलिक ग्रॉप प्राइमरी अलकोहॉलिक ग्रॉप अब देख लिए बच्चो ए यह आपका क्या हो जाएगा बच्चो बी यह आपका यहां पर सी एच थ्री सी सी ओएच थ्री घ्री और आपका इस यह आपका यह आपका यहां पर I hope so कि आपने कर लिया हुगा बहुत ही easy question था बच्चों ये तो next इन में से कौन सा आपका 2-propanol का yield करेगा ठीक है देख लेते बच्चो question number 66 which of which of the following which of the following reaction will yield 2-propanol क्या होगा फ़र्ष्ट बच्चों देख लेते हैं CH2 double bond CH CH3 और यहां पर H2O H plus अब अब देखते हैं इसके हिसाब से कैसे होगा दिखो ध्यान से ध्यान से समझेंगे यह आपका यहां टेक करेगा वही रिएक्शन यहां पर क्या बन जाएगा बच्चों CH2 यहां पर सोरी CH3 CHOH और यहां पर CH3 मेरे आपको बताया था सेम रिएक्शन हम कितनी बार कर चुके बच्चों आयोप कि आपको आ चुका होगा नाव नेक्स रिएक्शन सेकिंड क्या है बच्चों CS3 COH इसकी रिएक्शन CS3 MGI के साथ किस तरीके से होगा बच्चों CS3O प्लस है तो यहां पर यह यहां टेक्च करेगा यह उपड़ जाएगा तो यहां पर क्या बनेगा CS3 CCH3 O-MGI यहां पर इसका हाइड्रोलाइस कराएंगे तो यहां पर क्या होगा बच्चों CS3 COH CS3 I-OPS की यहां पर भी आपका 2-COPENOL बन गया नाओ थर्ड थर्ड बच्चों आपका ऐसा है C2H5 MGI इसका हाइड्रोलाइस कराएंगे तो यहां पर यह नीचा आएगा यह उपड़ जाएगा तो यहां पर HCO-MGI यहां पर H यहां पर C2H5 तो यहां पर हैड्रोलाइस कराएंगे तो आपका क्या बन जाएगा बच्चों C2H5 CH2OH यह आपका क्या बनेगा वन प्रोपनोल क्या बनेगा वन प्रोपनोल नेक्स्ट 4th CS3COCH3 इसकी रियक्शन CS3MGI के साथ कराएंगे तो यह यहां जाएगा यह उपड़ जाएगा तो यहां पर क्या बन जाएगा तो निटाइल टू प्रोपनोल टू मिथाइल टू प्रोपनोल ठीक है बच्चों आई होप तो कि आपको यह कोशन कर लिया होगा अब 6767 बच्चों आपका थेयुरेटिकली यह है रिजेंट पुछा है तो रिजेंट कौन सा था बच्चों इसका बीच 3 2 है है एम एच और एक्टू आड़ ऑटो यह आपका यह आपका है इसका मीडिया में होता है रिएक्शन यह आपका रिएजेंट होगा इसकी जदा हम क्या लख सकते बच्चों वीटू है आपको पता होगा थी आपको समझ में आगे होगा नाओ आप हम चलते बच्छो नेक्स्ट कोशन 68 पर अब देखते यहां पर 68 कोशन तो 68 कोशन कि नियो पेंटाइल एलकोहल नियो पेंटाइल एलकोहल यह आपका है नियो पेंटाइल एलकोहल आपका H2SO4 के साथ रियक्शन कराएंगे तो क्या बनेगा बच्छो अद्रको सबसे पहले यह होगा यह आपका OH2 प्लस यह बाहर निकलेगा आप यहां पर कार्बो गटैन बनेगा आप कार्बो गटैन क्या होगा बच्छो यहां पर मिथैल शिफ्ट होगा तो यहां पर सिसी एजब शुक्ढबर सी थिस फी यहां पर सी एज एज तरी हिआप कर्डबो गटैन बना ठीक है अब धिशान से फ़ना बच्छो कि यह आपर टू एल्किन प्रोडुक्ट बनेगा यहां पर कितने ठ fabrics we'll be a wacky है इन शके चर्षए फो कि कри यह आपका स्थीए ट रख व कर दो के चठ्री और मैं। यहां से बनेगा यह आपदिव अपने गाओ यहां पुछ है यह आपका रिशम परस्ञ्ट पर्सेंट ही। धी Chb हम इसमें यहां परल cynäsक कि आपका मेजर पीए और अगर ज़ अगर मैं बात को 85% concentration high heat of hydrogenation इसका heat of hydrogenation तो कम होगा बच्छो मतलब सोरी एलकीन वीचेव 85% concentration has higher heat of hydrogenation and other one obtained is 15% concentration यह statement आपका गलत है ठीक है वीच बोट गीव सेम प्रोड़क्ट और जोनलाइसिस कभी नहीं बच्छो कभी नहीं कि यहां पर जोनलाइसिस करेंगे तो दोनों इसके साथ reaction करता है ठीक है 600 Kelvin और यहां पर बोड़ सकते हैं तो यहां पर फिनोल बना लेता है यह आपका डो प्रोसेस और आपका साथ reaction करेगा बच्चो यह आपका h2o के साथ reaction करेगा इसको उपड़ देख लेते बच्चो ठीक है यहाँ पर रशिंग प्रोसेस में क्या होगा रशिंग प्रोसेस में आपका क्या होगा है है यह आपका क्लोरो फिनोल एक लाइज है क्लोरो 20 ने स्टो के साथ छीए थी योप औरह गैस के साथ कि इसमें से कौन सा फिनोल नहीं है कि देखो ए ऑप्शन कि यह तो सीधा सीधा फिनोल दिख रहा है कि भी ऑप्शन कि भी आपका ऐसा है कि यह भी आपका फिनोल है कि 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 सी ऑप्शन कि सी ऑप्शन बच्चों द्यान से जमनना कि यह आपका फिनोल नहीं है यह आपका यह भी तो आपका फिनॉल ही होगा और फिनॉल होगा फिनॉल की डिफिनेशन होती है हाइड्रोक्षी डेरिवेटिवस ऑफ बेंजीन यहां तक समझ में आ गया होगा नाओ आप हम चलते बच्चों नेक्स्ट कॉश्चन पर कॉश्चन नमर सेवंटीवन अब यहां पर कॉश्चन नमर सेवंटीवन हमारा क्या होगा देख लेते बच्चों यहां पर देखो आपको इन्करेक्ट स्टेट्मेंट पता लगा रहा है ठीक है कौश्चा पर इंक्रेक्ट इस्टेटमेंट परिंट्रेंट में इसका बॉणड एंगल 109 डिग्री 109 डिग्री 28 मिनेट से इंक्रीस करके 111 डिग्री का हो जाता है ठीक है बच्चो नेक्स्ट बी ऑप्शन क्या बोल रहा है बच्चो यहां पर एथोक्सी एथेन मतलब C2H5 O C2H5 अच्छी बात है यह तो मिने आपको बताया बच्चो C2H5I बनाए रहा यह भी करेक्ट है यह भी करेक्ट है नाव एथर एंड एलकोहल आर फंक्शनल आई सोमर वेरी गुड एथर और एथर यह इसका एथर और एलकोहल दोनों आपस में क्या होते बच्चो फंक्शनल आई सो होते हैं जैसा कि मैंने आई सोमर में पढ़ाया था यह भी आपका करेक्ट है डी ऑप्शन एथर आपका लूइस बेस की तरह तो रियेट करता है यह आपका लूइस बेस है बच्चो करेक्ट है लेकिन आपका H2SO4 के साथ तो आपका रियेट करेगा यहां पर प्रोटोनेश होगा तो इस तरीके से आपका रियेक्शन बनाएगा औक्जीनियम आयन मैंने आपको बताया होगा औक्जीनियम आयन का फॉर्मेशन करता है औक्जीनियम आयन का यह मैंने आपको बता चुका हो बच्चो तो यह वाला आपका इनकरेक्ट है यहां पर इसलिए दिया वाए क करता है बच्चो अगला कोशन 72 72 कोशन आप हम देखते हैं बच्चो यहां पर 72 कोशन हमारा क्या है बच्चो 18 क्राउण 6 एथर मिन्स अब देखो यहां पर 18 क्राउण 6 एथर का मतलब क्या होता है कराउण 6 मतलब कितने आपके क्राउण है एक दो तीन चार पांच छे क्राउण अब इसके अंदर नम्मर ऑफ कार्बन कितने होंगे काउंट कर लो बच्चो यह आपका क्राउण स्ट्रक्चर होने की वज़े से इसको क्राउण बोलते बच्चो ध्यार रखना यह वैसे भी हम कोडिनेशन कंपॉंड में पढ़ने वाले बच्चो क्राउण के बारे में ठीक है बच्चो तो थोड़ा सा ध्यान रखना आप देखो यहां पर नम्मर ऑफ का एक दो तीन चा अच्छा तो कोशन नमर 73 बोल रहा है कि इस में से ए और बी है और और बी में से कौन सा आपको है हलो फॉंट टेस्ट देगा ठीक है बच्चो ध्यान से समझेंगे ठीक ओके बच्चो ठीक ठीक देखो यहां पर बोला है सी फॉर एच टेन ओ की रियक्शन है एच आई के साथ अगर में होट और आई और आई बना लेता है मतलब अलकाल आयोड़ेट बना लेगा आर वन और आर टू ठीक है अब इनकी रियक्शन अगर में एन और एच के इनकी अनकी तो ध्यक्सट करूस्ट मिलेगा और यहां पर लेगा मुझे है यहां पर चूर आई और गार इंट किया और इसकी रियक्शन अगर सेंगिया अगर में अगर मैंसे टी अईट किस साथ किरांगा तभी तो है अश्डन एकशन देगा तो आई टके-सक्य का आर रह अच्छन आपके देने चाहिए दोनों आपके हैलोफोम र्यक्शन अप tamp देंगे तीके ओरिजिनल कमपॉउंट क्या होगा ह्या य Marie आपको इसके बारे में पूछा है तो दोनों आपके हैलोफोम रेक्शन देंगे या तो यह आपका लगरी हो या तो तू डिग्री और साथ में क्या हो चीएच थ्री सीओ फ्रेंग्मेंट प्रेजेंस हो तभी आपका देगा तो देख लेते बच्चों ए ओप्शन यह ओप्शन में रियक्शन अगर इसके साथ करेंगे ही की तो आपका क्या बनेगा देख लो यहां पर यहां पर एसेंटू पाथवे तो यहां पर सी एच त्री आई और यहां पर सी एच यहां पर आ जाएगा यह इस तरीके से तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर बना दे तो में इसको उपर बनादेता हूं में ताकि आपको समझ में आ जाएगा अब ओप्शन समँख लेते हैं एक बार ध्याद से यहां पर यह इस तरीके से ही के साथ रियक्शन करेंगे तो आपका क्या बनेगा CS3I ठीक है यह यहां टेक करेगा यह यहां टूटेगा ठीक है और यहां पर क्या बनेगा बच्चो ओ-ईच आप देखो यह यहां सेलकाम बना कि यह आपका तिगा यह आपका तेगा यह आपका एक्सिस में होतों रोगा तो यहां पर का ओ यहां पर इतन की क्या चट्रीक और ऑफ 57 few of इसका oxidation करांगे तो यह बनेगा इसमें तो fragment है लेकिन क्या इसमें है नहीं है ना बच्चो जब इसमें फ्रेंग्मेंट नहीं है तो यह आपका नहीं देगा बी देख लेते हैं बच्चों इपशन ले तो है यहां पर हई चाहि बने गागा और यहां पर ह्या उपा ओड. अगर अगर इस तो आपकर क्या जाएगा यहां पर यहां आपका आपका क्या बन जाएगा यहां पर फ्रेंग्मिन्स यह आपका एलोफोर्म रेक्षन दोनों मतलब को मैं और सी कि यहां पर बच्चों यहांपर क्य बनेगा सिए च्री यहांफ कि यह को याप लोग नहीं कohy और यह क殷ए हो इससे पर में नाओ next question कौन सा आपका एथर नहीं करेगा को नवर 74 और एक्स की ने वोएज के साथ कराते तो यह बनता है और और यह नहीं बनता ऑफशनग ऑप्शन और एक्स की रिएक्शन वेट प्लस के साथ कराने पर यह थी थीएगा यह एक्षण में तक एत्व मैंने अधर में आपको कराया था यह एक्षण मैंने फिनोल के च्पिनोल के च्प्रोपेटी में भी आपको करवाया आपको तो यहां पर चांगा भूर Reaction कि आरो एच की रियक्षिन अगर मैं एच्टू एसो फॉर के साथ कराऊंगा चार्सो तेरा केल्विन पर मिने आपको बताया था है डियाइड्रेशन एक बार एलेक्ट्रो एक बार नुक्लोफिलिक सब्सिटुशन रियक्षिन होता है तो यहां पर भी आपका क्या बनेगा आ है 70t5 आपको अबार करना पड़ाइगा तेखो यहां पर आपका कि इस तरीएस यहां पर अभिए यहां पर नाम किया होगा इसका नाम होता है NT सानाम क्या और निया यहां पर ग्रूप लगा है तो यहां पर जर्ड कर इंब हो बनेंगा इसको फिर 2ट्श में इनराका 9います आगया होगा ठीक है बच्चो तो इस तरीके से हमने यहां पर 75 को कॉशन तक डिसकस कर लिए नाव नेक्स पार्ट में 76-90 को डिसकस करेंगे बच्चो